HareKrishna. तो अभी हम भगवद गीता के दसवें अध्याय के अंतर्गत श्लोक संख्या उनतालीस पर विचार करेंगे। यच्चापि सर्वभूतानां बीजं तदहम अर्जुन न तदस्ति विना यत् स्यान् मया भूतं चराचरम। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं यच्चापि सर्वभूतानां बीजम तद अहम अर्जुन। तो भगवान क्या कह रहे हैं कि समस्त प्राणियों का जो बीज है, जो है वो मैं हूँ। यत है तत् है तो जो बीज है तत् अहम है वो मैं हूँ है न तद अस्ति बिना यत् स्यान मया भूतम चराचरम। तो कोई भी ऐसा नहीं है आ, जो कि मेरे बिना हो। चर अचर प्राणियों में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं है जो मेरे बिना हो। तो हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। प्रत्येक वस्तु का कारण होता है और इस सृष्टि का कारण या बीज कृष्ण है। कृष्ण की शक्ति के बिना कुछ भी नहीं रह सकता, अतः उन्हें सर्वशक्तिमान कहा जाता है। उनकी शक्ति के बिना चर तथा अचर किसी भी जीव का अस्तित्व नहीं रह सकता। जो कुछ कृष्ण की शक्ति पर आधारित नहीं है वो माया है, अर्थात वह जो नहीं है। तो यहाँ प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ। अब हम सुनेंगे हाँ, श्री भगवान ने कहा है हाँ, इसकी कैसी व्याख्या हुई है। पिछले श्लोक तक श्री कृष्ण ने कुल मिलाकर अपनी इक्यासी विभूतियों का वर्णन किया है। अब अर्जुन के मन में प्रश्न उठा कि क्या श्री कृष्ण की कोई ऐसी भी विभूति है जो संपूर्ण सृष्टि से संबंधित हो? अंतर्यामी होने के कारण श्री कृष्ण अर्जुन के प्रश्न को समझ गए। अतः उन्होंने इस श्लोक में बताया है कि वे संपूर्ण सृष्टि के ऐसे बीज हैं जिससे संपूर्ण सृष्टि का विकास हुआ है। इस श्लोक में श्री कृष्ण की एक ही विभूति का वर्णन हुआ है जिसके दो बिंदुओं की हम क्रमपूर्वक चर्चा करेंगे। अब पहला बिंदु क्या है? इस श्लोक की प्रथम पंक्ति के शब्द यच्चा अपि सर्वभूतानां बीजम तद अहम अर्जुन, अर्थात हे अर्जुन, समस्त प्राणियों का जो बीज है वो मैं ही हूँ। तो यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन के नाम का प्रयोग करके कहना चाहते हैं कि हे अर्जुन, चूंकि तुम अत्यंत सरल स्वभाव के हो इसलिए तुम्हारा नाम अर्जुन है। अतः मैं तुम्हें अत्यंत ही सरलता से अपनी मुख्य विभूति का वर्णन कर रहा हूँ। यदि तुम इस विभूति को समझ लोगे तो तुम सदैव मेरा चिंतन कर सकोगे।
इस श्लोक में श्री कृष्ण कह रहे हैं कि वे सभी प्राणियों के एकमात्र बीज हैं। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, प्रत्येक वस्तु का कारण होता है और इस सृष्टि का कारण या बीज श्री कृष्ण है। श्री कृष्ण की शक्ति के बिना कुछ भी नहीं रह सकता है, अतः उन्हें सर्वशक्तिमान कहा जाता है। उनकी शक्ति के बिना चर तथा अचर किसी भी जीव का अस्तित्व नहीं रह सकता है। जो कुछ श्री कृष्ण की शक्ति पर आधारित नहीं है वो माया है, अर्थात वह जो नहीं है इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि वे संपूर्ण सृष्टि के एकमात्र बीज हैं, वे ही हैं। यही बात श्री कृष्ण ने गीता नौ अठारह में भी कही है, परंतु वहाँ पर उन्होंने अपने आप को इस जगत का अविनाशी बीज कहा है, हैं? गीता सात दस में भी उन्होंने अपने आप को समस्त प्राणियों का सनातन बीज कहा है। उक्त श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, श्री कृष्ण समस्त पदार्थों के बीज हैं। कई प्रकार के चर तथा अचर जीव हैं। पक्षी, पशु, मनुष्य तथा अन्य सजीव प्राणी चर हैं। पेड़ पौधे अचर हैं, वे चल नहीं सकते, केवल खड़े रहते हैं। प्रत्येक जीव चौरासी लाख योनियों के अंतर्गत है, जिनमें से कुछ चर हैं और कुछ अचर, किंतु इन सब के जीवन के बीज स्वरूप श्री कृष्ण हैं। जैसा कि वैदिक साहित्य में कहा गया है कि ब्रह्म या परम सत्य वो है जिससे प्रत्येक वस्तु उद्भूत है। अतः आदि रूप में श्री कृष्ण समस्त वस्तुओं के उद्गम हैं, वे मूल हैं। जिस प्रकार मूल सारे वृक्ष का पालन करता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण मूल होने के कारण इस जगत के समस्त प्राणियों का पालन करते हैं इति। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि वे संपूर्ण प्राणियों के अविनाशी बीज हैं। ये समझने की बात है कि किसी भी वृक्ष का बीज जिस समय बोया जाता है उस समय बीज ही अंकुर का रूप धारण करता है तथा बाद में वो बीज एक बड़े वृक्ष के रूप में परिणत हो जाता है। फिर उस वृक्ष से अनेक बीज निकलते हैं तथा उनमें से प्रत्येक बीज में वृक्ष बनने की क्षमता होती है। परंतु यहाँ पर ऐसी बात नहीं है। पहली बात तो यह है कि श्री कृष्ण इस सृष्टि रूपी वृक्ष के सनातन अथवा अविनाशी बीज हैं। अविनाशी बीज होने के कारण इस बीज में कोई परिवर्तन नहीं होता है। सामान्य बीज तो परिवर्तित होकर अंकुर का रूप धारण करता है, परंतु श्री कृष्ण ऐसे अविनाशी बीज हैं जिनसे ये भौतिक सृष्टि रूपी वृक्ष अंकुरित अवश्य होता है, परंतु बीज नहीं बदलता है। अब आगे भी वृक्ष विकसित होता जाता है, परंतु बीज ज्यों का त्यों रहता है। सामान्य वृक्ष तो जिस प्रकार बढ़ता है उसी प्रकार उसकी जड़ भी नीचे की ओर फैलती जाती है।
परंतु श्री कृष्ण चूँकि सनातन बीज हैं, अतः ये बीज जड़ का भी कार्य करता है, परंतु बीज के रूप में ही ये जड़ का कार्य करता है। इसका अर्थ है कि यदि हम श्री कृष्ण की सेवा करते हैं तो संपूर्ण सृष्टि की सेवा होती है। इस प्रकार संपूर्ण सृष्टि की सेवा करना अत्यंत सरल है। ये अत्यंत गहरा विज्ञान है कि श्री कृष्ण संपूर्ण जगत रूपी वृक्ष के एक ऐसे अविनाशी बीज हैं जो जड़ का भी कार्य करते हैं, तथा यदि हम इस बीज का सिंचन करते हैं तो संपूर्ण जगत रूपी वृक्ष का सिंचन हो जाता है। जिस प्रकार बीज का आकार वृक्ष के आकार की तुलना में अत्यंत छोटा होता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण का दिव्य रूप संपूर्ण सृष्टि की तुलना में अत्यंत छोटा है। परंतु जिस समय हम श्री कृष्ण के दिव्य रूप की पूजा अथवा सेवा करते हैं, उस समय संपूर्ण जगत की सेवा हो जाती है। अन्यथा यह संभव नहीं है कि संपूर्ण जगत की सेवा की जाए। हम्म। तो यशोदा माता हाँ, ने श्री कृष्ण के मुख में संपूर्ण जगत देखा था। हाँ, तो कैसे? यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि संपूर्ण सृष्टि की अविनाशी बीज वही हैं। भागवत दस सात पैंतीस छत्तीस में वर्णन आता है कि जिस समय माता यशोदा श्री कृष्ण को अपनी गोद में लेटाकर स्तन पिला रही थी, उस समय श्री कृष्ण अचानक जम्हाई ली। उस समय श्री कृष्ण के खुले हुए मुख में माता यशोदा ने संपूर्ण जगत देखा, जिसमें पूरा आकाश, पृथ्वी, स्वर्ग, नक्षत्र, सूर्य, चंद्रमा, अग्नि, वायु, समुद्र, द्वीप, पर्वत, नदी, वन, ये सभी दिखाई दिए। इसके अतिरिक्त माता यशोदा ने श्री कृष्ण के मुख में संपूर्ण चर तथा अचर प्राणियों को देखा। इस घटना के द्वारा श्री कृष्ण ने संकेत दिया कि वे माता यशोदा के स्तन का जो दूध पी रहे हैं, वह दूध संपूर्ण सृष्टि का पोषण कर रहा है। ये समझने की बात है कि संपूर्ण सृष्टि का पोषण करने के लिए दूध की कितनी मात्रा की आवश्यकता होगी, परंतु हम इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। हम्म? हाँ? कितनी दूध की आवश्यकता होगी, हम इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। परंतु यदि श्री कृष्ण के मुख में थोड़ा सा भी दूध डाल दिया जाए तो थोड़े से दूध से संपूर्ण सृष्टि का पोषण हो जाता है। यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि संपूर्ण सृष्टि के अविनाशी बीज वही हैं। महाभारत के वन पर्व के अंतर्गत अध्याय संख्या दो में वर्णन आता है कि जिस समय दस हजार शिष्यों से घिरे हुए दुर्वासा मुनि वन में निवास करते हुए पांडवों के पास भोजन करने के लिए आए, उस समय द्रौपदी भोजन कर चुकी थी। ये बात समझने की है कि द्रौपदी के पास एक ऐसा अक्षय पात्र था जिसमें भोजन कभी समाप्त नहीं होता था। परंतु जिस समय द्रौपदी भोजन कर लेती थी, उस समय अक्षय पात्र से भोजन नहीं निकलता था। अब द्रौपदी ने ऐसे संकट के समय श्री कृष्ण का स्मरण किया। उस समय श्री कृष्ण ने आकर द्रौपदी से अक्षय पात्र मंगाकर उसमें लगे हुए थोड़े से साग को खा लिया। उस थोड़े से साग को श्री कृष्ण के द्वारा खाने से दस हजार शिष्यों सहित दुर्वासा मुनि इतने अधिक तृप्त हो गए कि उन्हें उस स्थान से भागना पड़ा कि वे जरा सा भी भोजन नहीं कर सकते हैं। इस घटना के द्वारा श्री कृष्ण ने संकेत किया कि द्रौपदी के अक्षय पात्र से श्री कृष्ण ने थोड़ा सा साग खाया, मानो द्रौपदी ने दस हजार शिष्यों सहित दुर्वासा मुनि को भोजन से तृप्त कर दिया। इसका कारण यह है कि श्री कृष्ण उन सभी मुनियों के बीज हैं। जिस प्रकार बीज को थोड़ा सा भोजन देने से संपूर्ण वृक्ष का पोषण हो जाता है, उसी प्रकार श्री कृष्ण के द्वारा थोड़ा साग खाने से दस हजार मुनियों सहित दुर्वासा मुनि का पोषण हो गया। इस प्रकार हमें समझना चाहिए कि संपूर्ण सृष्टि का पोषण करना अत्यंत सरल है यदि हम श्री कृष्ण को संतुष्ट करते हैं, क्योंकि श्री कृष्ण संपूर्ण सृष्टि के अविनाशी बीज हैं। हम्म। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि संपूर्ण सृष्टि के अविनाशी बीज वही हैं। भागवत के दसवें स्कंध के अंतर्गत अध्याय संख्या आठ में वर्णन आता है कि एक बार श्री कृष्ण ने चंचलतावश मिट्टी खाई। अब जिस समय माता यशोदा ने श्री कृष्ण को डांट कर पूछा कि उन्होंने मिट्टी क्यों खाई है, उस समय श्री कृष्ण ने उत्तर दिया कि उन्होंने मिट्टी नहीं खाई है। सामान्य दृष्टि से तो ऐसा लगता है कि श्री कृष्ण झूठ बोल रहे हैं, उन्होंने मिट्टी खाई है तथा वे कह रहे हैं कि उन्होंने मिट्टी नहीं खाई है। परंतु यदि गहराई से देखा जाए तो श्री कृष्ण झूठ नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि श्री कृष्ण संपूर्ण सृष्टि के अविनाशी बीज हैं। अतः यदि अतः यदि बीज मिट्टी खाता है तो वह मिट्टी बीज में नहीं रहती है, बल्कि उस मिट्टी से वृक्ष बनता है। फिर जिस समय माता यशोदा ने श्री कृष्ण को आज्ञा दी कि वे अपना मुख खोलकर दिखाएं, उस समय माता ने श्री कृष्ण के मुख में संपूर्ण सृष्टि को देखा, मिट्टी नहीं देखी। क्यों? क्योंकि श्री कृष्ण ने जो मिट्टी खाई थी उसी से ही संपूर्ण सृष्टि का निर्माण हुआ है। इस घटना से श्री कृष्ण ने संकेत दिया कि उनके मुख में जो कुछ भी जाता है उसे संपूर्ण सृष्टि का निर्माण तथा पोषण होता है। हम्म। अब दूसरा बिंदु, हम्म, इस श्लोक की दूसरी पंक्ति के शब्द है ना तत् अस्ति बिना यत् स्यात् मया भूतम चर अचरम, अर्थात संपूर्ण सृष्टि में ऐसा कोई भी नहीं है जो मेरे बिना रह सके।
तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ऐसा कोई भी प्राणी नहीं है जो श्री कृष्ण के द्वारा पोषित ना हो। हम्म? ये उसी प्रकार है कि वृक्ष चाहे जितना विशाल हो, चाहे जितना लंबा चौड़ा तथा चाहे जितना ऊंचा हो, उस वृक्ष की प्रत्येक पत्ती का पोषण वृक्ष के बीज के ही द्वारा होता है। यद्यपि बीज दिखाई नहीं देता है तथा, तथा बीज अत्यंत छोटा सा होता है, परंतु बीज से ही वृक्ष की प्रत्येक पत्ती का पोषण होता है। उसी प्रकार श्री कृष्ण कह रहे हैं कि संपूर्ण सृष्टि में ऐसा कोई भी प्राणी नहीं है जिसे श्री कृष्ण के द्वारा पोषण न प्राप्त हो रहा हो। इस संबंध में एक उदाहरण अत्यंत उपयुक्त है। कारागार के अंदर जो कैदी रहते हैं वे सरकार के शासन को नहीं मानते हैं, परंतु फिर भी प्रत्येक कैदी का पोषण सरकार के ही द्वारा होता है। उसी प्रकार यद्यपि इस भौतिक सृष्टि में अनेक लोग ऐसे हैं जो श्री कृष्ण से द्वेष करते हैं, परंतु फिर भी श्री कृष्ण उनका भी पोषण करते हैं। फिर दूसरा उदाहरण भी अत्यंत उपयुक्त है। शिशु अपनी माता को नहीं जानता है, परंतु माता उस शिशु का पालन करती है। उसी प्रकार अनेक जीव, पशु, पक्षी, वृक्ष तथा कीट योनियों में श्री कृष्ण को नहीं जानते हैं, परंतु फिर भी श्री कृष्ण उनका भी पोषण करते हैं। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि सृष्टि के अंदर अनेक जीव हैं जो श्री कृष्ण को नहीं जानते हैं, उनकी श्री कृष्ण के प्रति कोई श्रद्धा नहीं है। तथा अनेक प्राणी ऐसे भी हैं जो श्री कृष्ण से द्वेष करते हैं, तथा कुछ आसुरी लोग तो ऐसे भी हैं जो श्री कृष्ण को नष्ट करना चाहते हैं, परंतु फिर भी श्री कृष्ण उनका भी पालन करते हैं। तो यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि वे सभी प्राणियों का पोषण करते हैं। गीता पंद्रह, हाँ, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस में श्री कृष्ण कहते हैं कि सभी प्रकार के पुरुषों में उत्तम पुरुष श्री कृष्ण ही हैं, क्योंकि वे तीनों लोकों में व्याप्त होकर सभी प्राणियों का पालन करते हैं। इसीलिए साधु पुरुषों तथा सभी शास्त्रों ने उन्हें पुरुषोत्तम कहा है। जो व्यक्ति मूर्ख नहीं होता है तथा इस प्रकार श्री कृष्ण को पुरुषोत्तम समझ लेता है, वो सभी उपायों से श्री कृष्ण का ही भजन करता है। इस रहस्य को जानकर व्यक्ति बुद्धिमान बन जाता है तथा उसका जीवन कृतकृत्य हो जाता है। इस श्लोक के बंगाली पद्यानुवाद में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, सर्वभूत प्रवाह बीज आमी से अर्जुन, आमी बिना चराचर सकल अगुण। अर्थात हे अर्जुन, संपूर्ण प्राणी मुझसे उसी प्रकार पोषण प्राप्त करते हैं जिस प्रकार संपूर्ण वृक्ष बीज के द्वारा पोषण प्राप्त करता है, अलग अलग प्राणियों में विभिन्न प्रकार के गुण मुझसे ही प्राप्त होते हैं। जिस प्रकार बीज से ही वृक्ष के प्रत्येक हिस्से में अलग अलग गुण प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, आमी बिना चराचर सकल अगुण, अर्थात हे अर्जुन, मेरे बिना किसी भी प्राणी में कोई भी गुण नहीं हो सकता है, अतः तुम मेरे भक्त बनो। तो इस श्लोक में भगवान बहुत ही गहरी है, अपनी विभूति बता रहे हैं, और वो कौन सी विभूति है? है बीज, हम्म, है बीजम, समस्त प्राणियों का जो बीज है, जो भी बीज है, भगवान कहते हैं ये चापि सर्वभूतानां बीजम है, यच्चा यत है, यत का मतलब जो, जो भी बीज हो, है, समस्त प्राणियों का जो भी बीज हो, तो समस्त प्राणी तो असीमित है, असंख्य है, उनकी कोई संख्या ही नहीं, कितने प्राणी हैं, हैं, चर अचर कितने भी प्रकार के प्राणी हैं, जीवों की संख्या कोई गिन नहीं सकता। लेकिन कोई एक बीज होगा, यहाँ पर भगवान कह रहे हैं, हैं जो भी हाँ, कोई एक बीज है वो मैं हूँ। तो बीज एक ही है और प्राणी चर अचर हाँ, सब प्रकार के जो प्राणी हैं वो अनंत है, कोई संख्या नहीं है, एक बीज। तो हमें समझना चाहिए कि एक बीज, तो इसी बीज की जो है बात भगवान ने गीता सात दस में की है, सातवें अध्याय का दसवां श्लोक। तो उसमें भगवान कहते हैं बीजम माम सर्वभूतानां विद्धि पार्थ सनातनम, कि सर्वभूतानां बीजम, यहाँ इस श्लोक में भी सर्वभूतानां बीजम कहा गया है, है ना, बीजम माम सर्वभूतानां विद्धि पार्थ सनातनम, तो उसमें भगवान ने सनातन कहा है। तो यही बात है समझने की कि इस भौतिक संसार में कोई भी बीज सनातन नहीं होता है, लेकिन भगवान जो है बता रहे हैं, हैं कि मान लो कि कोई बीज जो है ऐसा सनातन है, है तो संपूर्ण सृष्टि एक बहुत बड़ा वृक्ष है, तो इसकी तुलना भगवान ने पंद्रहवें अध्याय में की है, संपूर्ण सृष्टि की तुलना एक वृक्ष से की है। तो उसका बीज जो है अविनाशी, सृष्टि रूपी वृक्ष है तो वो नष्ट भी होता है, फिर उत्पन्न होता है, लेकिन बीज ज्यों का त्यों रहता है। तो ये हमें समझना है, है ना। उसी प्रकार से भगवान ने गीता के नौ अठारह, नौवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में भी कहा है, बीजम अव्ययम गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी निवासः शरणम सुहृत प्रभु प्रणया स्थानम निधानम बीजम अव्ययम। अविनाशी बीज। तो बीजम सनातनम, ये सातवें अध्याय के दसवें श्लोक में भगवान ने कहा, और बीजम अव्ययम नौवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में कहा। तो सनातन बीज, अव्यय बीज, है, और इसमें भगवान ने सनातन और अव्यय बीज की समझ में बीज कहा है। भगवान ने सनातन और अव्यय इन शब्दों का प्रयोग नहीं किया, लेकिन हमें समझना है कि ये बीज जो है, जो बीज है वो कैसा है कि अव्यय है, सनातन है, है? तो श्री कृष्ण, श्री कृष्ण का शरीर ही जो है संपूर्ण सृष्टि का बीज है। तो बीज ही वृक्ष बनता है। बीज में ही पूरी सेटिंग होती है कि ये किस प्रकार का वृक्ष बनेगा। तो पहले से निश्चित हो चुका है। अगर आम का बीज है तो उससे आम का ही पेड़ बनेगा। तो अगर उसको बोया जाएगा तो इसके आम का ही पेड़ बनेगा, तो वो सब पहले से ही उसकी सेटिंग हो चुकी है उस बीज के अंदर, और बीज फिर वो बन जाता है। तो इसी प्रकार से श्री कृष्ण संपूर्ण सृष्टि के बीज हैं, लेकिन अंतर यही है कि श्री कृष्ण रूपी जो बीज है वो बदलता नहीं है, परिवर्तित नहीं होता है, लेकिन उससे उत्पन्न होता है। बीज से सृष्टि रूपी वृक्ष उत्पन्न होता है, बीज ज्यों का त्यों रहता है, है ना। तो उसी बीज को जो है हम जड़ कह सकते हैं, हैं। तो अब अगर इसको, इसमें जड़ नहीं बनती है, ये बीज है, हैं, और जड़ नहीं बनती है, तो फिर इसी को ही हम जो है जड़ समझें। किसी बीज में अगर हम जल डालते हैं, सिंचन करते हैं, तो संपूर्ण सृष्टि का सिंचन हो जाता है, है ना। तो इस तरह से संपूर्ण सृष्टि की सेवा करना कितना सरल हो जाता है। तो यहाँ पर भगवान ने ये अपना जो बड़ा रहस्य बतलाया है, ये बहुत ही उपयोगी है, और इससे जो है हमारे लिए बड़ी सुविधा होती है कि हम प्रत्येक व्यक्ति की सेवा कर सकते हैं केवल श्री कृष्ण को प्रसन्न करके। धन्यवाद। हरे कृष्णा।